Hello good evening everyone, मैं Dr. Swati Sharma ENGLISH SUTRAA में आप सभी का स्वागत करती हूँ। और ये है हमारी थर्टी डे स्ट्रैटेजी जिसका है डे टू। और जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि ये EMRS के लिए थर्टी डे स्ट्रैटेजी है और ग्रामर का पोर्शन भैया वो BPSC के लिए भी है। और अभी आप लोगों का जो ये थर्टी डे स्ट्रैटेजी अभी आप लोगों को मैंने इससे पहले भी जो बताया था, जो मेरा डे वन वाला था उसमें मैंने बताया था कि अब पेपर जो है EMRS का दिसंबर में हो जाएगा, BPSC का भी है, उसके लिए भी मैं अभी काम कुछ कर रही हूँ और जल्द ही आप लोगों के सामने उसे भी लेकर आऊँगी। तो बीपी ये जो है ग्रामर तो कॉमन है और ये EMRS के लिए थर्टी डे स्ट्रैटेजी चली है, तो आप लोग इसको देख लीजिए। ये ये UPTGT वगैरह के लिए नहीं है, ये सिर्फ EMRS और BPSC के लिए है। और इसमें आप लोगों के ग्रामर और लिटरेचर दोनों के क्वेश्चंस हमने कवर करे हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं। ये हमारी बुक है द पाथ टू विक्ट्री। और अगर आपको हमारे कोर्सेज के बारे में जानकारी लेनी है, क्योंकि बहुत जल्द हम लोग जो है ऑनलाइन एक जो है टेस्ट सीरीज़ जो है वो लॉन्च कर रहे हैं, जिसके बारे में पूरी जानकारी आपको मिस्टर अमित शर्मा देंगे, आ, मैं नहीं दूंगी, वो देंगे पूरी जानकारी इसके बारे में। आ, तो लेकिन बहुत जल्द ही जो है वो हम लॉन्च करने वाले हैं, मिस्टर अमित शर्मा यानी कि मेरे हस्बैंड। तो वो जो है वो जल्द ही आपको उसके बारे में जानकारी दी जाएगी कि क्या क्या टेस्ट सीरीज़ में आप लोगों को मिलेगा। तो वो सारी जानकारी आपको जल्दी एक या दो दिन में आपको सारी जानकारी उसकी मिल जाएगी। इस समय एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोगों के लिए टेस्ट सीरीज़ ज़्यादा हेल्पफुल है, आ, क्योंकि अगर हम यहाँ पर ये सोचें कि इस समय कोई एक पूरा कोर्स जो है करना शुरू करें या वो करें तो that is not possible at all. तो test series will be very helpful for you और वही हम जो है जल्दी आपके सामने लेकर आएंगे ये। और आप हमारा ऐप डाउनलोड करके एक EMRS का टेस्ट भी जो है वो डला हुआ है, that is free of cost, online test है, आप उसे करके देख सकते हैं। पाथ टू विक्ट्री बुक है हमारी, ये UPTGT के लिए, that's not for any other exam, that is for UPTGT, ठीक है जी। और इसके बाद ये हमारा ऑनलाइन बैच है, ये हमारा प्रैक्टिस बैच चल रहा है, अब ये ख़त्म ही होने वाला है, ये वाला नवंबर में ख़त्म हो जाएगा ये वाला बैच, इसका वीडियो बैच अवेलेबल हो जाएगा। और ये हमारे वीडियो बैचेस हैं, वीडियो बैचेस भी लाइव बैचेस की ही क्लासेस होती हैं जो वीडियो फॉर्म में पड़ी होती हैं, ये ऐसा नहीं अलग से वीडियोस बना के डाले जाते हैं। और इसमें हमारे पास UP TGT, PGT, DSSSB, grammar के सब है और नोट्स वगैरह सब इसमें आपको मिलते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, all the perfumes of Arabia can not sweeten this little hand, what figure of speech is used in the above lines. अगर आप इस क्वेश्चन को ध्यान से देखें तो अब मुझे पता है कि जब जो जो लोग देखेंगे उसका आंसर देना शुरू कर देंगे। तो भैया ये जो है इसमें कौन सी, ये आपको पता है मकबेथ जो प्ले है उसकी लाइन्स हैं ये। All the perfumes of Arabia can not sweeten this little hand. तो ये जो है कि भाई जो इस जरा से नन्हे से हाथ को सारे अरब के परफ्यूम्स भी जो है स्वीटन नहीं कर सकते, and this is called hyperbole. तो ये है आपका फिगर ऑफ स्पीच है इसमें, that is hyperbole, जिसमें बात को बहुत बढ़ा चढ़ा कर कहा जाता है। Question number two, who accused Wordsworth of being the lost leader? Wordsworth को लॉस्ट लीडर किसने कहा था? एक्चुअली ये वर्ड्सवर्थ को lost leader, that's a poem, और इसी में ही लॉस्ट लीडर पोएम किसने लिखी थी? When Wordsworth did not follow his own ideals. तो ये किसने कहा था? वर्ड्सवर्थ जो कि एक रोमांटिक एज के राइटर थे, जिन्होंने लिरिकल बैलेड्स लिखी, जिससे माना जाता है रोमांटिक एज की शुरुआत हुई, बाद में वो अपने ही आइडियल्स से भटक गए थे। तो उनको लॉस्ट लीडर किसने कहा है? ब्राउनिंग ने। ये कमेंट दिया है ब्राउनिंग ने। Which poem of Keats is modelled on uh, Milton's Paradise Lost in style and structure? भाई देखो ऐसा है कि कीट्स जो हैं बहुत ज़्यादा प्रभावित थे मिल्टन से, तो जब हम किससे प्रभावित होते हैं तो ऑब्वियसली हम उसको कॉपी करने की कोशिश भी करते हैं। कीट्स ने लिखी थी हाइपीरियन, वो बहुत ज़्यादा जो है मिल्टन के पैराडाइज लॉस्ट जो कि एक सेकेंडरी एपिक है उससे मिलती जुलती है, बट uh, उनके उसके बाद उन्होंने उसको छोड़ दिया क्योंकि it had so many Miltonic influences, तो उन्होंने उसको छोड़ दिया। तो हाइपीरियन, तो ये है the poem is Hyperion. Keats La Belle Dame sans Merci is a lyric, sonnet, ballad, elegy. तो जो कीट्स ने ये लिखा है बैलेड, ये एक लिटरेरी बैलेड है और ये लिटरेरी बैलेड है, इसमें कहानी, एक होते हैं ट्रेडिशनल बैलेड्स और एक होते हैं लिटरेरी बैलेड्स। ट्रेडिशनल बैलेड्स का मतलब होता है जो कहीं सुनी पर आधारित होते हैं, आ, कुछ कुछ बैलेड्स के नाम भी जो उनके राइटर्स होते हैं उनके नाम भी नहीं पता होते हैं। तो ये ये ला बेले डेम सांस मर्सी जो है ये कीट्स ने कहानी कहती हुई पोएम जो है वो लिखी है। It is in the form of ballad. Ballad meter इसमें यूज़ किया गया है, जो चार लाइन का स्टेंजा होता है ए बी सी बी, जिसकी राइम स्कीम होती है। तो that is a literary ballad. Charles Lamb run, uh, wrote one of the following plays, which one? Queen Mab, The Good-Natured Man, John Woodville या जोन ऑफ आर्क। इनमें से कौन सा? सबसे पहले अगर हम चार्ल्स लैम्ब के बारे में जानें तो चार्ल्स लैम्ब जो कि बहुत ही ज़्यादा प्रिंस अमंग एसेइस्ट कहलाते हैं, रोमांटिक एज के राइटर थे, इनके जो एसेज होते थे full of pathos and humour हुआ करते थे, ऑटोबायोग्राफिकल टच लिए हुए होते थे। तो इन्होंने जो प्ले लिखा है that is John Woodville.
John Woodville जो है वो इनके द्वारा लिखा हुआ प्ले है, that is John Woodville. और चार्ल्स लैम्ब जिस, जिनके बारे में मैंने अभी आपको बताया, इसके अलावा इन्होंने जो है शेक्सपियर भी, टेल्स ऑफ जो है शेक्सपियर, टेल्स फ्रॉम शेक्सपियर भी इन्होंने लिखा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Charles Lamb is best known for Essays of Elia, Tales from Shakespeare, Poems for Children, John Woodville a Tragedy. भाई ये सारे ही उन्हीं के ही वर्क्स हैं, मगर फिर भी चार्ल्स लैम्ब बेस्ट किस चीज़ के लिए जाने जाते थे? जो उनका स्यूडोनिम उन्होंने लिया था Elia. He was known for his essays, तो जाने जाते थे एसेज ऑफ ईलिया के लिए। ठीक है जी। Charles Dickens characters are generally flat, round, humorous, pathetic. Charles Dickens के बारे में अगर हम बात करें तो चार्ल्स डिकेंस जो हैं वो विक्टोरियन नॉवलिस्ट थे, ठीक है जी। और इनके जो नॉवेल्स हुआ करते थे वो सी, अ, मतलब एक जो है वो पब्लिश हुआ करते थे, सीरियली पब्लिश हुआ करते थे, ये नहीं कि एक बुक के फॉर्म में होते थे। तो होता क्या था कि उसमें बहुत सारे कैरेक्टर्स जो है इंट्रोड्यूस हो जाते थे, कोई कैरेक्टर्स एक एक दो दो लाइन के लिए आते थे, तो वो थ्री डायमेंशनल कैरेक्टर्स नहीं हुआ करते थे, यानी कि they do not grow develop, वो एक सी ही उनके वो टू डायमेंशनल ही हुआ करते थे। तो उनके जो कैरेक्टर्स होते थे चार्ल्स डिकेंस के ही, मतलब उनके नॉवेल्स में there were around hundred novels, hundred characters in a novel. तो इतने अगर कैरेक्टर्स होंगे किसी नॉवल में तो ऑब्वियसली वो फ्लैट कैरेक्टर्स होंगे। Each and every character can not grow and develop. So उनके जो कैरेक्टर्स हुआ करते थे they were flat characters. Flat characters वो होते हैं ना जो ना जो एक से ही टू डायमेंशनल होते हैं, जो डेवलप नहीं करते हैं, जिनमें समय के साथ कोई चेंज नहीं आता है। Those characters are called flat characters. Which of the following novels of D.H. Lawrence has autobiographical overtones? Women uh, in Love, Rainbow, Sons and Lovers, The White Peacock. अगर आपने डी एच लॉरेंस को पढ़ा है भाई तो मॉडर्न एज के राइटर थे और इनका एक नॉवल है सन्स एंड लवर्स। ये नॉवल एक ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल है क्योंकि इसमें एक कहीं ना कहीं एक इडीपस कॉम्प्लेक्स दिखाया गया है और इसकी कहानी उनको ए, मतलब अपनी कहानी की तरह ही उन्होंने बताई है। तो that is Sons and Lovers.
What is the central theme of Whitman's famous poem Passage to India? Walt Whitman, जिन्हें कहा जाता है कि, अ, फादर ऑफ फ्री वर्स, और उनकी जो, अ, लीव्स ऑफ ग्रास है उसे बाइबल ऑफ डेमोक्रेसी कहा जाता है। पैसेज टू इंडिया जो उनका वर्क है, जो उनकी पोएम है, उसमें स्पिरिचुअलिटी एंड ट्रांसेंडेंटलिज्म को दिखाया गया। It is based on spirituality and transcendentalism. अपने आप ही लग गया C, spirituality and transcendentalism. Who is the author of the novel The Sun Also Rises? Hemingway, Mark Twain, William Faulkner, Wallace Stevens. ये मैंने आपको पहले भी बताया था। The Sun Also Rises, अ, जो ये जो नॉवल है इसको लिखा है किसने? Hemingway. Hemingway. Which novel of Hemingway is based on the theme of man's struggle with nature? आप लोगों को हेमिंगवे के बारे में जब मैंने बताया था तो मैंने आपको एक चीज़ ये बताई थी कि he is, he has coined code hero. Code hero जो टर्म है वो इन्होंने ही, मतलब कोड हीरो जो है वो हेमिंगवे के, अ, नॉवल से ही आया है। और किसको कहा है? सेंटियागो को कहा गया है। The hero who dies for his faith, he, uh, accepts the challenges and, uh, he can be broken, but, uh, जो है he cannot stoop. ठीक है, तो he can, uh, मतलब वो जो चीज़ उसे कहते हैं कोड हीरो, कि जो अपने, अपने, um, बिलीफ्स के साथ समझौता नहीं कर सकता। तो सेंटियागो के कैरेक्टर को कहा गया है। और जो मैन स्ट्रगल विद नेचर दिखाई गई है old man and the sea में, और इसमें ये इसी नॉवल के, ये नॉवल उनका नोबेल प्राइज उनको इसके लिए मिला था, that is old man and the sea. Who encourage Faulkner to write novels? Anderson, Frost, Wallace Stevens या हेमिंगवे? फॉकनर को, फॉकनर ने पल्प फिक्शंस भी लिखे हैं, तो फॉकनर को जो, अ, अ, उनको नॉवेल्स लिखने के लिए एनकरेज करा था शेरवुड एंडरसन ने जो है वो किया था, that is Anderson. Nissim Ezekiel's Hymns in Darkness is a drama, a novel, a collection of literary essays, a collection of poems. आपको भी ये पता होगा कि ये जो इनकी, अ, Nissim Ezekiel father of modern English poetry कहा जाता है, ही, अ, जो है वो बेन इजराइलिट थे, और उनकी जो ये हिम्स इन डार्कनेस है that's is a collection of poems.
A collection of poems. Mulk Raj Anand's first novel The Untouchable was published in. Mulk Raj Anand जो कि एक इंडियन राइटर थे, इन्होंने जब अनटचेबल लिखी थी तो महात्मा गांधी के को उन्होंने दिखाई थी, तो उसमें काफ़ी सारे चेंजेस किए थे महात्मा गांधी ने। उन्होंने ये कहा था कि जिस तरीके के शब्द तुमने इसमें यूज़ करे हैं, ऐसे शब्द जो ये कम्युनिटी है वो यूज़ नहीं करती है। पूरा ड्राफ्ट चेंज हुआ था। और जिस समय बहुत जातिगत जो है वर्ग भेद बहुत ज़्यादा किया जाता था, उस समय इस नॉवल ने एक सनसनी मचा दी थी। बहुत सारे पब्लिशिंग हाउसेस के ठुकराने के बाद यह नॉवल पब्लिश हुई थी and when it came it created a stir. और ये जो नॉवल है इसकी वजह से मुल्कराज आनंद को प्रोपागेंडिस्ट कहा जाता है कि whatever he has shown in this novel that is just a superficial reality of that uh, era, of that uh, class, because unless you are born in that class you cannot feel the pangs of uh, hunger and uh, that uh, discrimination, and superficial uh, things can be portrayed by anyone. तो ये मुल्कराज आनंद का जो नॉवल था Untouchable, that came in 1935. Who wrote Nalini a comedy? Kamala Das, Nissim Ezekiel, Raja Rao, R K Narayan. Nalini a comedy ये लिखी गई है निसिम इज़किल के द्वारा, बाबू इंग्लिश पे, पिजगिन की जैसे कहा जाए, पिजिन कहा जाता है जैसे। Who is the protagonist in Anand's novel The Untouchable? Bakha, Lakha, Rakha, Sakha. That is Bakha. He is a sweeper boy and it is a story uh, of a sweeper boy. The, uh, the story covers only one day और ये एक दिन का एक्शन दिखाया है। The 18th century work Tom Jones was written by whom? ये 18वीं सेंचुरी का जो वर्क है, जब नॉवेल्स की शुरुआत हुई थी, टॉम जोन्स जो लिखा गया है that was written by Henry Fielding. It was written by Henry Fielding. James Joyce novel Ulysses takes place over what period of time? आप लोगों ने एक टर्म सुनी होगी स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस टेक्निक। ये जो स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस टेक्निक है जिसमें विचारों का प्रवाह जो है वो चलता है और विलियम जेम्स ने उनके, उनको इसको टर्म को यूज़ किया था प्रिंसिपल्स ऑफ साइकोलॉजी में। और ये जेम्स जॉयस की जो नॉवल है यूलिसिस, ये भी स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस टेक्निक को अपनाती है और इसमें जो पीरियड ऑफ टाइम लिया गया दैट्स 24 आवर्स, 24 घंटे की कहानी है ये यूलिसिस। यूलिसिस नाम से एक पोयम भी है और यूलिसिस नाम से एक नॉवल भी है। पोयम इनकी नहीं है, जेम्स जॉयस की, सबको पता है किसकी है। Who wrote the poem The Seven Ages? John Milton, Geoffrey Chaucer, William Shakespeare, Edward Gibbon. अब अगर आपको मैं ये पूछूं तो भाई पोयम के बारे में अगर हम बात करें तो भाई सेवन एजेस जो है आप सबको पता है कि एज यू लाइक इट में सेवन एजेस जो है वो दिया गया है, ठीक है जी। सेवन एजेस जो हैं वो जिसमें पूरा बताया गया है कि इंसान जब, अ, जो है, अ, पैदा होता है, उसके बाद बड़ा होता है, तो उसके बाद वो कैसे बिहेव करता है। तो ये जो है, अ, तो भाई सेवन एजेस पोएम तो नहीं है मगर ये एक पार्ट है और इसमें the seven ages of man. और ये जो है अगर आपको मैं, मैं सेवन एजेस ही ढूंढ रही थी, सेवन पीरियड्स बताए गए हैं, the baby, the child, the lover, the soldier, the middle aged person, the old person and second childhood. तो ये जो है आपका all the world is a stage, ये इसकी बहुत फेमस लाइन है। तो ये सेवन एजेस जो हैं ये लिखी गई है किसके द्वारा? All the world is a stage and all men and women are merely players, ये विलियम शेक्सपियर की बहुत ही फेमस जो है ये रचना है। In what language did Shakespeare write? भाई ऐसा है लैंग्वेज को अगर हम बांटे तो सबसे पहले ओल्ड इंग्लिश, ठीक है जी, जो एंग्लो सैक्सन पीरियड से चलती हुई आई थी, तो उसके बाद चौसर वाले पीरियड में आई थी मिडल इंग्लिश, और उसके बाद जो इंग्लिश आई है शेक्सपियर के एरा से जो पीरियड जो इंग्लिश शुरू हुई है वो मॉडर्न इंग्लिश है जो अभी तक चली आ रही है। तो जो शेक्सपियर जिस लैंग्वेज में लिखते थे दैट वाज मॉडर्न इंग्लिश, ठीक है जी। In what language did Shakespeare write, तो मॉडर्न इंग्लिश है। नाउ आगे बढ़ते हैं।
The most important element of tragedy is plot, characters, spectacles, diction. भाई अकॉर्डिंग टू अरिस्टोटल कि उन्होंने जो कहा है कि plot is the most important element in a tragedy. Character तो सेकेंडरी है, सबसे इंपॉर्टेंट है कहानी, कथानक। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो एलिमेंट है that is plot. Modern age is an age of pessimism and cynicism, conflicts and controversies, subjectivity, all of the above. अगर हम मॉडर्न एज की बात करें तो मॉडर्न एज में नकारात्मकता और संशयवाद है, कॉन्फ्लिक्ट्स और कंट्रोवर्सीज भी हैं और सब्जेक्टिविटी है। ऑब्जेक्टिविटी की जगह जब ये स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस और ये सब शुरू हो जाता है तो सब्जेक्टिविटी भी है। तो मॉडर्न एज जो एज है वो है ऑल ऑफ द अबव, सभी चीज़ों की एज है वो all of the above. Avant garde की भी है जिसमें, अ, समय से पहले नई चीज़ों का यूज़ किया जाता है। Who is the author of A Brief History of Time? Albert Einstein, Stephen Hawking, Jagdish Chandra Bose, Isaac Newton. आप लोगों ने सभी ने स्टीफन हॉकिंस का नाम जरूर सुना होगा। इसमें उन्होंने एक कॉन्सेप्ट दिया है, अ, ब्लैक होल और इन सभी का, लाइट कोन वगैरह का सबका जो है वो उन्होंने कॉन्सेप्ट दिया है। ये जो बुक है, अ, ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ टाइम, ये स्टीफन हॉकिंस के द्वारा लिखी गई है। O Captain My Captain is a poem written by. O Captain My Captain है क्या, इसका जॉनरा क्या है? That's an elegy. America में सिविल वॉर चल रहे थे, अब्राहम लिंकन की हत्या हुई थी। अब्राहम लिंकन, इसमें जो, अ, पूरा एक, एक, अ, जो मेटाफर है इसमें पूरा इलेबरेटेड मेटाफर है। शिप का, अ, अ, मेटाफर, शिप और कैप्टन का मेटाफर जो है वो चला है, ठीक है। तो इसमें मेटाफर यूज किया गया है। किसके द्वारा लिखी गई है? वॉल्ट विटमैन के द्वारा ये लिखी गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Beauty is truth, truth is beauty is stated by Keats, Shelley, Jane Austen, Charles Lamb. सुंदरता ही सत्य है, सत्य ही सुंदर है, ये नोन टू ऑल, ये कहा है किसने? रोमांटिक एज के पोएट कीट्स ने जो है वो कहा है।
Tom Jones by Henry Fielding was first published in the first half of 19th century, the first half of 18th century, the second half of the 18th century, 19th century. 1749 में आई थी, तो 1749 जो है first half of the 18th century हुआ। तो ये है इसका answer, the first half of the 18th century. 1749 में आई थी, the first half of the 18th century. On Heroes and Hero Worship is written by, Heroes and Hero Worship जो लिखी गई है वो विक्टोरियन राइटर किसके द्वारा, कार्लाइल के द्वारा, कार्लाइल के द्वारा जो है वो लिखी गई है। That was written by Carlyle. अब आप देख रहे होंगे इसमें जो है काफ़ी सारे क्वेश्चंस जो हैं वो लिटरेचर के ही हैं। Who is the writer of the Charge of the Light Brigade? George Bernard Shaw, Christopher Marlowe, Tennyson, William Shakespeare. Charge of the Light Brigade एक पोयम है जिसमें जो है एक सेना की टुकड़ी का बताया गया है कि उसको गलत निर्देश जो है वो मिल जाते हैं मगर वो पीछे नहीं जा सकते। Cannon to the right, cannon to the left. तो ये एक, एक आत्मविश्वास की कहानी है और एक ब्रिगेड की। तो ये लिखी गई है टेनिसन के द्वारा, क्रीमियन वॉर पे लिखी गई है टेनिसन के द्वारा। Who is known as an anti-romantic novelist in the Romantic Age? Charles Lamb, Jane Austen, William Hazlitt, Oliver Goldsmith. तो भैया जो एंटी रोमांटिक नॉवलिस्ट हैं वो हैं Jane Austen. Sir, two inches of ivory, बहुत ही घरेलू नॉवेल्स हुआ करते थे इनके। अब ये हमारे कुछ ग्रामर के क्वेश्चंस हैं, तो ये मैं अब इनको सॉल्व करवाऊंगी। पहला क्वेश्चन है, ये मॉडल्स पे बेस्ड क्वेश्चंस हैं, मॉडल पे बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। You dash not bring the child here. अब हम यहाँ पे have, had, need, would. Need जो हमारा मॉडल है वो मॉडल के रूप में नेगेटिव और इंटेरोगेटिव में यूज होता है। तुम्हें यहाँ बच्चे को लाने की ज़रूरत नहीं थी, तो ज़रूरत नहीं थी, ज़रूरत नहीं है, तो ज़रूरत नहीं है, अगर नहीं थी होता तो you need not have होता। तो ज़रूरत नहीं है, ज़रूरत नहीं है के सेंस में हम क्या लगाएंगे, नीड not, क्योंकि ये ज़रूरत का सेंस जो है वो बता रहा है। डैश you live long, ये जो सेंटेंस आपको दिख रहा है, ये सेंटेंस जो है हमारा, ये आपका कैसा है, ऑप्टेटिव सेंटेंस है, ठीक है, जिसमें हम किसी को दुआ देते हैं, बददुआ देते हैं, तो ऑप्टेटिव है। ऑप्टेटिव सेंटेंसेस में जो शुरुआत होती है, जब किसी को हम यहाँ दुआ दे रहे हैं, तो अब कैसे करेंगे, मे you live long. तो हम यहाँ पर कौन सा मॉडल यूज करते हैं, may, may you live long. Question number जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, गॉड हेल्प you. यहाँ भी ये भी ऑप्टेटिव सेंटेंस है, आप किसी को जो है यहाँ पर जो है आशीर्वाद दे रहे हैं, तो कहा भगवान तुम्हारी सहायता करें, तो may God help you.
It dash be ten o'clock now, could, would, should, will. अब आपके हिसाब से यहाँ क्या लगना चाहिए आप मुझे बताइए। चलिए आपको आंसर दे दिया होगा। यहाँ पर हमारा जो आंसर है वो है शुड। जब कोई पॉसिबिलिटी बतानी होती है तो वहां पर हम शुड का यूज करते हैं। It should be ten o'clock now. जैसे मैं अब आपको इसका पॉइंट भी बताना चाह रही हूँ, तो ज़रा मेरा पॉइंट जो है वो मुझे मिल जाए तो मैं बता ही दूंगी। और ये रहा हमारा पॉइंट आ गया है। यही था, पॉसिबिलिटी बताने के लिए होता है। और जैसे हमने बोला I think he should come tomorrow, तो यहाँ पर पॉसिबिलिटी बताने के लिए, जब पॉसिबिलिटी बतानी होती है तो हम शुड का यूज जो है वो करते हैं। अगर बहुत स्ट्रांग पॉसिबिलिटी होगी तो मस्ट लगाते हैं। It must be ten now. He dash have reach the station by now. अब आप यहाँ देखिए, अगर फ्यूचर में किसी बात का जो है स्ट्रॉन्ग वो बताई जाती है कि भाई अब तक वो स्टेशन पहुंच गया होगा, तो वहाँ पर आपका जो मॉडल लगता है स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी बताने के लिए, फ्यूचर की स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी बताई जा रही है कि अब तक ये काम हो गया होगा, आ, अभी तक वो स्टेशन पहुंच गया होगा, तो हम वहाँ पर बाय now आ रहा है फ्यूचर बाय अभी तक, तो यहाँ हम वुड have नहीं लगा सकते क्योंकि पास्ट टेंस नहीं है, अभी की बात की जा रही है। तो क्या लगेगा, he will have reach the station by now. तो यहाँ will have आएगा क्योंकि जब फ्यूचर का टाइम दिया हुआ हो और एक स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी बताई गई हो तो वहाँ पर हम will have का यूज़ करते हैं। परफेक्ट फ्यूचर परफेक्ट टेंस है का रूल है ये। Being a receptionist she will dash type a letter. Has to, have to, need to, must. अब देखो सबसे पहले आपको यहाँ पर ये देखो, ये मॉडल दिख रहा होगा, ये मॉडल है। मॉडल के बाद जो लगता है वो बेयर इन्फिनेटिव लगता है। बेयर इन्फिनेटिव का मतलब होता है कि फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब, ठीक है जी। तो खाली शी होता तब तो हम हैज टू लगा देते, लेकिन यहाँ विल आ रहा है और क्या है कि have to का मतलब होता है कि करना पड़ेगा, that is an obligation. तो आप क्या लगाओगे यहाँ पे, will have to. Being a receptionist she will have to type a letter. तो यहाँ आएगा she will have to type a letter.
The birds dash fly high in the sky. आप लोगों ने जब मॉडल्स पढ़े होंगे तो आपको ये चीज़ पता होगा कि जो पॉसिबिलिटी बताता है और जो एबिलिटी बताता है वो कौन सा होता है, वो मॉडल होता है can. The birds can fly high in the sky. तो ये क्या बता रहा है, that is ये कैन बता रहा है एबिलिटी। तो एबिलिटी बताने के लिए हम किसका यूज करते हैं, कैन का यूज जो है वो किया जाता है। Dash I open the main gate, should, would, could, must. तो यहाँ पर आता है should I open the main gate, would I open the main gate, could I open the main gate. अब आप यहाँ पर परमिशन ले रहे हैं, तो परमिशन लेने के लिए आपको जो है वहाँ पर यूज़ करना होगा कि यहाँ पर आप, मेरे हिसाब से तो वैसे यहाँ पे शुड आना चाहिए, shall I open the, should I open the, में क्या मुझे मेन गेट खोलना चाहिए, परमिशन। और आप यहाँ कुड भी लगा सकते हैं, could I open the main gate, क्योंकि अति विनम्र परमिशन में कुड का भी यूज़ किया जा सकता है। तो यहाँ पर दोनों ही ठीक हैं, ए और सी। और should I open the main gate, ये परमिशन मांगने के लिए ये भी सही है, और could I open the main gate ये भी सही है, तो बोथ are correct. खैर हम शुड को जो है वो प्रेफरेंस दे रहे हैं। If you played well we dash win the match. हालांकि ये होना ये चाहिए था कि if you had played well, कि अगर तुम अच्छे से खेले होते तो हम जो है we would have won the match. लेकिन अगर आप यहाँ देख रहे हैं तो यहाँ वर्ब की सेकेंड फॉर्म लगी हुई है प्लेड, और इसका मतलब होता है पास्ट सब्जंक्टिव। जब पास्ट सब्जंक्टिव आता है तो वहाँ पर वुड का यूज़ करते हैं, यानी कि वर्ब की सेकंड फॉर्म के बाद जो यूज़ किया जाता है यहाँ पर वुड आएगा। अगर ये होता if you had played well तो we would have won the match, तो वो पूरा ही चेंज होता। I think you not mind my reciting the poem loudly, कि मुझे लगता है कि तुम you wouldn't mind, you would not mind, कि uh, यहाँ पर वो कहा कह रहे हैं कि तुम अगर मैं पोएम जोर जोर से गाऊँ तो तुम माइंड नहीं करोगे, तो my you I think you would not mind my reciting the poem loudly. You I think, अब किसी चीज़ का कयास लगाया जा रहा है तो पॉसिबिलिटी के सेंस में you should not mind my reciting, I think you should not mind my reciting the poem loudly, और you would not mind my reciting, तो दोनों ही ठीक है। शुड भी पॉसिबिलिटी के सेंस में यूज़ कर सकते हैं और यहाँ वुड भी जो है वो आ सकते। You would not mind, वो would you, would you mind या माइंड के लिए हम लोग वुड वाला पॉइंट ज़्यादा यूज़ करते हैं, तो इसीलिए यहाँ आएगा would. Dash I sit here for some time, can, shall, will, must. जब किसी से परमिशन मांगते हैं तो हम वहां पर कैन का यूज करते हैं, can I sit here for some time.
You dash take the child to an intelligent doctor. जब कोई किसी को कोई काम करने के लिए मॉरली uh, एक ऑब्लिगेशन होती है काम करना, तो हम वहाँ पर क्या लगाते हैं, या तो शुड लगाते हैं या ought to. Ought to informal होता है, should formal होता है। तो अगर किसी को सलाह दे रहे हैं तो you ought to take the child to an intelligent doctor, कि तुम्हें ले जाना चाहिए ही चाहिए, क्योंकि तुम अभी तक एक मूर्ख डॉक्टर से इलाज करा रहे हो। तो ऑट टू इनफॉर्मल वे में हम यूज करते हैं ought to. She dash smoke in those days, वो उन, उन, उन दिनों जो है वो स्मोक किया करती थी। ठीक है जी, तो भाई किया करती थी मगर अब नहीं करती है, तो जो काम पहले हुआ करता था मगर अब डिसकंटिन्यूड हो गया है, उसके लिए क्या लगाते हैं, use to. She use to smoke in those days, मगर अब नहीं करती, अब बीड़ी फूकना बंद कर दिया है। If I were you I not attend the meeting, ये भी पास्ट सब्जेक्टिव है, वर आ रहा है, पास्ट सब्जेक्टिव, ये वर्ब की सेकंड फॉर्म वर लगा दिया है, तो आप क्या लगाओगे, would. I would not attend the meeting. You dash submit your file to the authorities within a week. भाई अभी किसी चीज़ पे कह कि जब हम किसी जब ज़बरदस्ती है करना ही करना होगा, नहीं तो जो है you will be thrown out, तो आप वहाँ पर कौन सा जो है वो यूज़ करते हैं, have to. होना यहाँ पर have to चाहिए था, you have to submit, यानी कि किसी काम को करने की जब मजबूरी होती है तो वहाँ have to का यूज़ किया जाता है, you have to submit your file. Dash I use your phone. अब बेसिकली यहाँ पर मे का यूज़ भी किया जा सकता है, कैन का भी, मगर आप खुद सोचिए जब आप किसी से आप किसी का फ़ोन मांगते हैं तो भाई बहुत ही पर्सनल, ऐसा लगता है जैसे किसी की किडनी मांग ली हो अगर आप किसी का फ़ोन जो है वो यूज़ करने के लिए मांगते हैं। लोग भी तो वहाँ नहीं रुकते ना, फिर फ़ोन का गैलरी खोल लेंगे, फिर ये करेंगे वो करेंगे। तो भैया ऐसा है कि जब कोई ऐसी चीज़ मांगो जिसको देने में इंसान की किडनी बाहर आ जाए तो वहाँ पर अति विनम्रता का प्रयोग करना होता है, और अति विनम्रता के लिए जो मॉडल यूज होता है होता है कुड. यहाँ ये पास्ट टेंस नहीं है, अति विनम्रता के लिए आप कैन नहीं could use करते हैं। Could I use your phone, समझे, अति विनम्रता के लिए। Dash you give me your pen, may, can, must, dare. अब ऐसा है कि भाई पेन देने के लिए, पेन ऐसी रहे भाई पेन देगा क्या, तो यहाँ किडनी निकल के बाहर नहीं आने की, तो can you give me your pen, अति विनम्रता के लिए कुड, और साधारण तौर पे कोई चीज लेने के लिए कैन का यूज जो है वो किया जाता है।
There dash be an hospital at this place. कभी यहाँ पर एक हॉस्पिटल हुआ करता था मगर अब नहीं है। तो जैसे लोग बताते हैं कभी यहाँ एक पेड़ हुआ करता था, कभी यहाँ एक हॉस्पिटल हुआ करता था, जब हम छोटे थे तो यहाँ एक आइसक्रीम का पार्लर हुआ करता था। तो there used to be an hospital. अब यूज टू के बाद यहाँ बी इसलिए लगाया है क्योंकि भाई वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगानी है, हॉस्पिटल तो नाउन है, तो इसीलिए बी का यूज किया गया है। He dash read and write when he was young. वो लिख पढ़ लेता था जब वो छोटा था। तो भाई ये पास्ट की एबिलिटी बताई जा रही है, he could read and write when he was young. तो पास्ट की एबिलिटी बताने के लिए आप लगाते हैं, पास्ट की जनरल एबिलिटी बताने के लिए, जनरल एबिलिटी बताने के लिए पास्ट की आप कुड लगाते हैं। He could read and write when he was young. तो ये था हमारा आज का सेशन और आई होप कि ये सेशन आप लोगों को अच्छा लगे। थर्टी डे स्ट्रेटजी शुरू हुई है तो इसको avail yourself of this opportunity. बस आज के लिए इतना ही, दैट्स ऑल, और may God bless you, bye bye.